प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार यानी मोदी सरकार पर अविश्वास प्रस्ताव विपक्ष लेके आ रहा है। चर्चा बस होने ही वाली है। तो ऐसे में इस अविश्वास प्रस्ताव पर होने वाली चर्चा का नतीजा कैसा होगा, आने वाले चुनाव पर उसका असर कैसा होगा, इस मामले में हम बात करते हैं। वरिष्ठ पत्रकार मनीषा प्रियम जी हमारे साथ हैं। मनीषा जी, क्या स्थिति रहेगी? राहुल गांधी रीइंस्टेट हो रहे हैं, राहुल गांधी चर्चा में आ रहे हैं, संसद में वो वापस आ गए हैं, तो 2024 के चुनाव पे इस अविश्वास प्रस्ताव में होने वाली चर्चा का असर क्या मान?
देखिए, बहुत सारे उत्तर आपके प्रश्न में ही निहित हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि जो अविश्वास प्रस्ताव है वो वास्तव में उसका नतीजा ये होने वाला है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी में पूरा का पूरा सदन जो है वो अपना विश्वास जताएगा और ऐसा करने के समय अब उसके साथ भी कई छोटी-छोटी पार्टियां रहेंगी। और हमने ये देखा कि बीजेडी और वाईएसआरसीपी ये दोनों दल जो है वो आ, आ, साथ रहेंगे। तो सबसे बड़ी बात यह है कि बीजेडी जनता दल के छटके हुए आ, पार्टियों में से एक है। लोग समझते हैं कि नेचुरल होम सभी जनता वाले एक हो गए हैं, लेकिन बीजेडी तो उनके साथ नहीं है। एक रीजनल पार्टी है लेकिन रीजनल अलाइज के साथ नहीं है। और वाईएसआरसीपी कभी न कभी कांग्रेस के ही परिवार से निकले हुए राजशेखर रेड्डी के पुत्र हैं, वो अभी भी अपने नाम में कांग्रेस पार्टी लगाते हैं, लेकिन वो कांग्रेस के साथ जाने के लिए तैयार नहीं है। तो अविश्वास प्रस्ताव का नतीजा ये रहेगा कि प्रधानमंत्री में पूर्ण विश्वास जताया जाएगा और कई दल जिनको कि होना चाहिए था इंडिया के अलायंस में, वो वास्तव में नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार में विश्वास जताएंगे। और जहां तक सवाल है राहुल गांधी के वापस आने का, तो जिस अविश्वास प्रस्ताव में मणिपुर पर बहस होनी थी और हरियाणा और नूह में स्थिति खराब हुई थी, वहां अब आज का ट्रेंडिंग न्यूज़ जो है वो राहुल गांधी का वापस आना है। तो एक तरह से न्यूज़ जो है वो रुका नहीं, इतनी बड़ी त्रासदी के लिए आ, किया गया यह अविश्वास प्रस्ताव। आ, लेकिन अब कांग्रेस किस दमखम से, पेट में जब भूख रहती है तो आदमी लड़ाई करता है, लेकिन कांग्रेस की तो एक बड़ी बात कि राहुल गांधी को रीइंस्टेट किया जाए वो हो गया। तो इसके बाद क्या कांग्रेस अब बहुत दमखम के साथ सरकार पर, मणिपुर पर और नूह पर सरकार को आड़े हाथों ले पाएगी? ये बहस बस मात्र देखने वाली है। और इस बहस में इंडिया अलायंस पर ज़्यादा निगाहें इसलिए रहेंगी कि इंडिया अलायंस क्या कह रही है, कितना कुछ कर सकती है, इस पर आंकने वाला मौका जो है ये आखिरी मौका है चुनाव के पहले। चुनाव में भाजपा और एनडीए अलायंस और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आ, सदन में भी आगे हैं, चुनावी रणनीति में भी भारत सर पर आगे हैं, लेकिन इंडिया अलायंस को यदि टक्कर देनी है तो उसको अभी दिखाना पड़ेगा कि वो सदन में बहस में कैसे अपने मुद्दों को रखकर क्या हासिल कर सकती है और लोगों का दिल जीत सकती है कि नहीं।
इसमें बड़ा सवाल तो ये है कि विपक्ष का ये कहना है कि नंबर गेम में सरकार भले जीत जाए अविश्वास प्रस्ताव, लेकिन विपक्ष ये चाहता है कि प्रधानमंत्री मणिपुर पर बोलें, मुंह खोलें। वो तो अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा से पहले ही विपक्ष जीत गया, क्योंकि वो प्रधानमंत्री को इस मामले पे बुलवा के रहेगा।
हाँ, तो प्रधानमंत्री बोलेंगे, प्रधानमंत्री ने सदन के बाहर भी बोला था, सदन में वो कब बोलेंगे इस पर विपक्ष जो है वो तय नहीं कर पाया कि हाँ कब बोलेंगे, किस तरह की चर्चा होगी, वो नहीं हुआ और ऐसे में मणिपुर पे ही चर्चा नहीं हुई। तो विपक्ष की ये यदि स्ट्रैटेजी रहती कि मणिपुर पे चर्चा होती रहती, प्रधानमंत्री आते या नहीं आते, तो मणिपुर के मुद्दे जो हैं वो राष्ट्र स्तर पर हावी रहते। तो वहाँ जो हारे वो तो मणिपुर के मृत लोग थे, तो मृतक तो हार ही जाते हैं और राजनीतिक दबदबा जब हो तो वो और हार जाते हैं। तो प्रधानमंत्री तो आएंगे अविश्वास प्रस्ताव में, मैं ऐसा नहीं समझती कि वो नहीं बोलेंगे, बोलेंगे ही। अंत में तो सदन का विश्वास साथ लेने के लिए आ, अपने कबीना के सबसे आला सदस्य होने के नाते और संसद के नेता होने के नाते, प्रधानमंत्री होने के नाते वो बोलेंगे और मणिपुर पे भी बोलेंगे।
इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बीजेपी के लिए कितना महत्वपूर्ण, कितना अहम है ये अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा?
देखिए, इस अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा जो है वो बीजेपी को अब विनम्र दिखना है, बीजेपी को अब दिखना है कि वो सहेलों की एक टोली के साथ चल रही है, क्योंकि एक नई पॉस्चरिंग अब उसकी हो चुकी है। यद्यपि कि उसके पास अपनी ही संख्या बहुल है, लेकिन चुनाव में जाने के पहले उसने अब कहा है कि नहीं, हम तो एनडीए वाली पार्टी हैं और हमारे साथ तीस से अधिक छोटे-छोटे दल जो हैं वो हैं और हम जितना राष्ट्रीय पार्टी हैं उतना ही छोटे दलों का भी साथ निभाते हैं, उनके साथ चलते हैं। तो इसको दर्शाना होगा भाजपा को और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वाले नेतृत्व वाली सरकार को।
इसमें 2018 में भी अविश्वास प्रस्ताव विपक्ष लेके आया था, तो प्रधानमंत्री ने कहा था कि आप अगली सरकार में भी आप अविश्वास प्रस्ताव ही लेके आएंगे। 2023 में उनका ये 2018 का वक्तव्य, 2023 में उनके वापसी को कितना, क्या आप को लगता है कि 2023 24 का चुनाव भी इसी
देखिए, जहाँ जिस सदन में कि एकदम से अप्रत्याशित जो आ, संख्या बल जो है वो भाजपा के पास है, वो अपने आप सरकार आ, बना चुकी है और इतना खासा मार्जिन है उसके पास सदस्यों का भी, और जो सदस्य जीते हैं वो बड़ी-बड़ी मार्जिन से भी जीते हैं। तो ऐसे में प्रधानमंत्री से सवाल पूछने का तरीका विपक्ष के पास और कोई है नहीं। और अंत में यदि आप अविश्वास प्रस्ताव करते हैं तो उसमें आप अपनी बात कह पाते हैं। तो प्रधानमंत्री ने ये गेस सही किया था कि अंत में बोल, बोलने से ऐसा होगा कि उसकी गूंज संसद के बाहर भी होगी, तो ये कारण है शायद ऐसा प्रधानमंत्री ने सोचा हो, लेकिन ये मेरी सोच है, प्रधानमंत्री क्या सोच है वो तो आप प्रधानमंत्री से बात करेंगे तो वो बतलाएंगे आपको।
इसमें गौरव गोगोई के बजाय रा, राहुल गांधी चर्चा में कांग्रेस की तरफ से बोलेंगे, शुरुआत करेंगे, तो इससे कितना अलग होगा माहौल और उसका असर कैसा?
देखिए, अभी तो वाह वाह राहुल गांधी ही होगा, लेकिन गौरव गोगोई ने अगर अविश्वास प्रस्ताव दिया था तो उनको बोलने देते, तो तब ये पता चलता कि आखिर अविश्वास प्रस्ताव लाने वाले जो नेता हैं, नए यंग नेता, इनमें कितना दम है। और उनको हटा के यदि राहुल गांधी बोलते हैं तो ये पार्टी की अपनी रणनीति है, देखते हैं वो कैसा बोलते हैं। अब तक प्रधानमंत्री से वन ऑन वन टक्कर में बोलने में, बयानबाजी में राहुल गांधी जीत नहीं पाए हैं। यद्यपि कि अब वो एक स्थापित नेता दिखते हैं, कर्नाटक में भी कैंपेनिंग में उन्होंने बहुत बोला, भारत जोड़ो यात्रा में वो बोलते रहे, लेकिन वो केवल अपने कॉन्स्टिट्यूएंट्स के साथ था, अपने मंच पर था। यहाँ एक ऐसी बहस जिसमें पक्ष और प्रतिपक्ष सामने हो, उसमें वो कितना कुछ बोल पाते हैं, कितनी समझदारी और मैच्योरिटी दिखाते हैं, ये देखने वाली बात।
आखिरी प्रश्न की 2024 के चुनाव के लिहाज से ये अविश्वास प्रस्ताव पे चर्चा, ये तीन दिन की चर्चा कितनी अहमियत रखती है, कितना असर दिखता है आपको 24 पर? 24 का शंखनाद है ये।
नहीं, 24 का शंखनाद तो अब ये है, तभी तो इंडिया वाले कहते रह गए, प्रधानमंत्री ने कहा मैं अपने समय से आऊंगा, अपने तय करके आऊंगा, और आने के पहले उन्होंने बिल्कुल कई छोटे दलों के साथ एक प्रदर्शन कर दिया कि आपने बनाया अलायंस तो हमने भी बनाया। तो ये मानसून सत्र जो है वो दोनों तरफ अपनी अपनी पारी में कौन किसके साथ खड़ा रहेगा इस तैयारी में लगा रहा। तो सबसे बड़ा जो लोकतंत्र में सबसे बड़ी बात होती है वो ये होती है कि राजनीतिक नेता जो है कैसे बयान दे रहे हैं और राष्ट्र के सामने जो मुद्दे हैं उस, उस पर दिए गए बयानों से लोगों में कैसा भरोसा अपने नेता और अपने दलों पर होता है। इसलिए ये बयानबाजी का और राजनीतिक भाषण का दौर तो होगा और संसद की आवाज़ जो है वो सीधे-सीधे जो मतदाता हैं उनके तरफ जाए और सदन के मत और विश्वास से ज़्यादा मतदाता का विश्वास प्रस्ताव जो है उसमें अब ये दल जो है वो पार करें, यही है मंशा और इसी तरह से इसको समझना चाहिए।
यानी अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा के साथ ही मानसून सत्र अपने नाम को सार्थक करेगा, जिसमें बादल गरजेंगे भी और बरसेंगे भी। कैमरामैन अमित वाधवार के साथ संजय शर्मा, दिल्ली, आज तक।